Hello students, कैसे हैं इस वीडियो में मैं आपके साथ जो डिसकस कर रहा हूँ that is about to the BCS theory और जो BCS theory है basically वो super conductivity को completely explain करती है इसको जो discover किया था वो in 1957 बार्डीन कूपर और स्रीफर ने इसको discover किया था तो before we go into the detail of this BCS theory की वो क्या है तो यहां कुछ basic concept है उनको थोड़ा हम लोग समझे लेंगे तो वो concept helpful होंगे to understand this BCS theory तो उनको मैं generally supporting physical concept बोलता हूँ generally तो क्या है कि सभी teachers को किसी पर particular definitions का जो है उसका idea रहता है कि इसके अंदर ये जो physical concept है वो use होंगे लेकिन जो student के point office है उनको उसका idea नहीं रहता है तो इसलिए उन supporting physical concept को मैं in advance आपको बता रहा हूँ कि मैं क्या concept यहां पर use करूंगा number one is columbian interaction between the charges वो charges जो है आपके lattice के iron हो सकते हैं and electron हो सकते हैं electron electron हो सकते हैं तो as you know that कि जो plus plus है वहां पर वो repulsive force होगा you know about tweet and जो अगर plus minus है तो वहां पर वो attractive force होगा right तो यह सब idea यह भी बलाओं यहां पर यह फिर repulsive force होगा तो जो column force है उसके तुरू आप इसको describe कर सकते हैं second जो concept यहां पर use होगा वो about to the phonon होगा तो phonon क्या है यह photon से totally different है अगर आपके mind में यह photon का concept भी होगा तो यह photon से totally different है इसको phonon बोलते हैं phonon क्या है phonon actually quantized vibration है phonon जो है वो quantized vibration है अब यह quantized vibrations क्या है तो इसको understand करने के लिए you have to see this picture जो किसी भी matter का lattice है उसमें यह जो atoms है या ions है एक fixed position पर जो है वो situated है और यह सभी को हम लोग virtually imagine कर सकते हैं कि इस way में connect है और इनकी जो nature है यह जो आप देख पा रहे हैं bonding इनकी वो elastic है अगर मैं यहां से इसको थोड़ा सा पिक करके इसे उपर उठा लूँगा उठा लूँँ तो यह कुछ इस तरीके से band हो जाएगा और उसके बाद में छोड़नों तो फिर वो जो यहां stretching आया था वो जो है transfer हो जाएगा to the next one तो यहां यह कुछ इस तरीके से आपको फिर दिखाई पड़ेगा जी तो यह इस टाइप से एक vibrations आ जाएगा तो अगर मैं particular इसी point पर focus कर रहा हूं माइक्रो कभी कुछ लेवल पर पहुंच गया हूं तो इसी के लिए अगर मैं bulk के form में देखता हूं तो फिर इसके साथ भी कुछ ऐसा ही जो situation है वह हो सकता है तो इस तरीके से यह एक vibration यहां पर create हो जाएगा यह जो vibration है यह जो medium के अंदर travel करता है इसको अगर हम quantize कर दें तो वह उसको हम लोग phonon बोलते हैं जो lattice vibrations है उनको जब quantize कर देंगे तो उनको phonon बोलते हैं वाइल photon यहां पर photon का asg कोई रोल नहीं है बट photon you know कि वह energy के एक चोटे चोटे packet है तो उसको आप hnew से define करते हैं तो यह दो concept यहां पर important है और उसके बाद जो है आपके जो interaction हुआ फिर phonon के साथ में है तो यह सब basic concept है फिर हम एक phonon और यह momentum की बात करेंगे तो momentum होगा तो कोई भी अगर moving particle जिसके पास कुछ velocity है तो और जिसका कुछ mass है और और चलता है तो उसके पास में momentum available होगा तो यहां actually wave की form में हम लोग का उस concept को देखेंगे तो एक wave vector की form में wave vector होगा wave vector actually क्या है wave vector को हम लोग k से denote करते हैं और k जो है वो equal to two pi by lambda के है तो कोई wave जब medium के अंदर travel करती है तो उसकी direction को explain करने के लिए के यूज किया जाएगे तो यह wave vector का concept है अगर कहीं wave vector की बात होगी और phonon की बात की है उसके बात की है उसके बात की है तो इन basic concept को हम BCS theory के understand करने के लिए यूज करेंगे और यहां जो आप एक concept देख चुके हैं कि plus plus repulsive force है minus minus repulsive force है लेकिन अगर कहीं charge कम हो जाए और एक charge ज्यादा हो जाए तो वहाँ पर attractive force है right I'm sure कि यह idea अब आपको clear हो चुका होगा तो इस idea के बाद अब हम लोग सबसे पहले discuss करेंगे वो about to the electron और यह जो phonon था and electron इस interaction पर focus करेंगे तो इसको generally जो title दिया है वो electron यहां phonon और फिर उसके बाद electron interaction अब यह इस way में क्यों लिखा है यह अगर आप देखते हैं तो सबसे पहले क्या होगा कि electron and phonon की interaction होगी and then after उस result के बाद वो जो second electron है उसकी interaction होगी तो सबसे पहले जो है वो यह part होगा और उसके बाद में यह part जो है role play करेगा तब आप जो है इस bcs theory को explain कर पाएंगे तो यहां इस point को हम लोग observe करते हैं कि किस भी में हैं तो जब electron phonon हम लोग बोल रहे हैं तो अब आपको idea clear हो चुका होगा कि जब मैं phonon की बात करूंगा तो मैं यहां आपको एक lattice जो है वो ड्राग करके दिखा सकता हूं और उसके base पर यह explanation further तो यह वो lattice है जो superconducting material के जिसके साथ हम लोग यह सब study कर रहे हैं तो उस तरीके से यह जो अभी circle है yellow circle है यह yellow circle जो है वो positive ions को indicate करते हैं तो yellow circle जो है वो positive ion है और these are connected with this way elastically यह एक दूसरे के साथ में connect है और अब क्या होगा है actually तो अब यहां से हम लोग assume करके चलते हैं कि एक electron जैसे ही this lattice के अंदर enter करेगा ठीक है तो क्या होगा तो उस time यह होगा कि electron के पास में negative charge है और उनके पास में positive charge है तो जैसे ही electron यहां suppose कि यहां reach करेगा इस point पर ही electron है इसको मैं दूसरे color से indicate करता हूँ कि suppose किया यह electron है यह electron है और yellow जो है वो positive और है तो इससे क्या होगा कि यहां near about जितने यह positive ions हैं वो क्या होगे attract होंगे towards this right तो attract होंगे तो वो इस तरीके से displace होंगे यहां तो अब जो नई जो position होगी उसमें इनका जो behavior होगा उसमें यह suppose कि इस position पर आया और यह जो है यहां यह आपका इस position पर आया और यह जो है यहां पहुंच गया है तो अब जो होगा new form वो कुछ इस तरह से होगा आप समझें आप तो यह यह इस वे में होगा तो यह डिस्टोर्ट हो चुका है इसको डिस्टोरिशन बोलते हैं यह हुआ है मतलए है यह दिस्टोर्ट होज चुका है इस प डिजन के अंदर और यहां जो है इस point पर यह जो आप देख पा रहे हैं जहां चार्ज यह ग्रीन जो आयन है अब latest form में यहां positive charge density बढ़ चुकी है positive charge density यहां increase हुई है तो यह electron भी inside the lattice है और यह जो है so mass of iron actually define the distortion कितना होगा कम होगा या ज्यादा इप mass ज्यादा हुआ तो यह आपका vibration वो कम होगा right अगर mass कम है तो vibration ज्यादा होगा mass of iron decide the distortion amplitude if iron mass is more or high then low distortion if iron mass is lower then obvious its amplitude will be higher amplitude of the distortion right so obvious है कि अगर यह mass और यह mass है तो यहां पर अगर हम force apply करते हैं तो यह कम displace होगा अगर यहां force apply करते हैं तो यह ज्यादा displace होगा उसी point उतने ही force पर right तो यह simple सा एक concept है तो अब यह concept actually आया कहां से था यह isotopic जो effect है ना वहां से आया था यह study किया था जब isotop effect तो यह concept वहां से आया था जो lattice vibration का है and then after यह जो अभी आप देख रहे थे charge and because of that in this particular region of the lattice a positive charge density will increase and now क्या point है वह distortion का जो अभी मैं आपको बोल रहा था कि वह distortion को हम लोग कैसे देखते हैं actually जैसे ही यह displace होगा positive ion अपनी position से towards this electron तो यहां lattice के अंदर disturbance आ जाएगा distortion आएगा और यह distortion फिर आपका इस जगह जो है यहां इस electron को यह जो है हम ऐसा बोलते हैं अभी जबाब theory पढ़ते हैं कि यहां इस electron के साथ interact करता है तो वह जो electron phonon है actually वह यह situation है तो यह electron and phonon interaction है उसको आप इस पे में देखते हैं अब phonon क्या है वह quantized vibration है और quantized vibration किसके हैं वह lattice vibrations है यह जो आप लोग देख रहे हैं तो इस point पर इतना कि अब क्या होगा आप जैसे suppose किया कि यहां यह electron phonon interaction हुआ तो electron phonon interaction के बाद अब जो second electron आएगा तो second electron यह जो है उसके साथ में क्या behavior करेगा यह जो situation है अब वहां पर और भी electron है तो वो electron actually यहां suppose किया यह electron यह second electron है तो अब यह जो यहां screening हुआ है for this charge तो यह क्या होगा कि यहां यह electron जो है यह super electron है इसका charge तो उत नहीं रहेगा लेकिन यह जो first electron था ठीक है तो इसके charge में यहां कुछ reduction हो जाएगा screening effect की वज़े से यहां एक screening effect होगा और screening effect इसी को बोलते है जो situation अभी है यहां पर और उसकी वज़े से इस electron का charge reduce हो जाएगा reduction of the charge तो अब electron का charge जैसे reduce होगा तो वहां जो दूसरा electron है उसके पास में तो उतना ही charge है जतना electron का है और यह जो पहला electron था इसके पास में charge कम हो गया है तो वह relatively positive है तो अब यह relatively positive है तो जो second electron है actually वह attract होगा towards this electron और यहां वह इसके साथ में एक actually वह जो बोलते हैं कि एक bond ना लेगा यह आपका first electron था और यह एक second electron था इनके बीच एक bond नेगा और यह bond जो है weak bond है यह bond टूटते रहते हैं और यह bond बंगते रहते हैं तो यह जो form हुआ है अभी यह attraction force के तुरू है यहां पर electron पर negative charge है लेकिन यह जो दूसरा electron था जो first electron था उसके पास relatively charge जो है वह अब positive है as compared to this one तो यहां यह जो second electron था इस first electron के साथ में एक bond नाएगा और यह एक तरीके से pair की form develop हो जाएगी यहां जो pair form develop हुई है of the two electrons कि यहां electron जो दोनों हैं के पास में as such जब हम उनको separate separate देखते हैं तो उनके पास negative negative charge है लेकिन जो screening effect हुआ तो उसकी वज़े से यह जो charge है वो charge reduce हुआ तो अब यहां जो दो electron है उनमें से एक का charge कम है और एक का charge जादा है तो उसकी वज़े से वो अहां एक attractive force होगा और उस attractive force की वज़े से वो दो electron जो हैं वो एक pair form करेंगे जिसको आप Cooper pair बोलते हैं तब वहां पर electron phonon plus this electron interaction वो define हो पारी है I hope कि यह idea मैं clear करवा रहा हूँ आपके साथ में जो अभी यह electron plus phonon पहली interaction जहां पर क्या हुआ कि यह screening effect था actually और वहां पर जो charge है वो reduce हो चुका है right और उस electron का तो अब इसके बाद में जब दूसरा electron आएगा तो यह जो दूसरा electron है right वो इस के साथ में जब interact करेगा तो वहां Cooper pair form होगे right तो यह basic idea है और इस idea के साथ में यहां और भी जो point है actually उनको discuss किया जा सकता है जैसे कि यहां जो first electron था वो जब enter करता है into the lattice right तो वो क्या करता है emit करता है a phonon और यह जो phonon है यह absorb होगा by the second electron right तो यह phenomenon है in a simple way तो इसको जो है वो fine man diagram के form में कैसे so करता है कि जो first electron है यहां wave vector की form में इसको actually define किया हुआ है कि this arrow indicate to the first electron k so wave vector जो होगा वहां पर k और जब यह actually इस phonon को यह q से denote जो किया है करते है generally phonon है इस phonon को emit किया है तो इस phonon को actually यह second जो electron है wave vector k prime से उसको denote किया हुआ है right तो यहां this ही दिख k prime और इसको आप यहां capital है k prime तो यह इसको absorb करता है तो इसका जो complete है जैसे यह emit करेगा first जो electron है इस phonon को तो scatter इस direction में हो जाए और तो अब उसका जो resultant wave vector होगा k minus q और यह जो है इसको इस वे में हम दिखा सकते हैं तो यह k plus k prime plus q इस वे में तो यह electron phonon interaction है electron phonon electron interaction इसके इसके साथ में फिर दूसरे जो पार्ट है आप उसको understand कर सकते हैं but in sort I have observed that these are the main things in the BCS theory I hope कि यह idea मैं आपको समझा पाया हूंगा आपका और अगर कोई question है related to the band gap है या दूसरे पार्ट है वह भी आप देख सकते हैं और cooper pair के बारे में in general तो यह है कि cooper pair है उसमें यहां इनके जो spin है वह opposite है तो जो resultant spin angular momentum होगा यहां पर zero होगा तो इस वजह से जो cooper pair है उनको बोसोन के जैसे treat करते हैं तो यह जो cooper pair है इनको as a single particle और as a boson treat करते हैं फर्दर जो इनको यहां quantum turning की बात करेंगे तो यह जो होगा right cooper pair एक particle के जैसे होगा right तो यह particle जो है वो डी ब्रोगली वेव को concept जो है डी ब्रोगली वेव का उसको satisfy करता है यह नहीं करता है ठीक है वो जो next आपका topic होगा उसमें यह point हम लोग discuss करेंगे जो सिप्सन जो turning है वहाँ पर तो वहाँ टी ब्रोगली का जो concept है वो यूज हुआ हो है कि one particle कब आपको particle nature so करेगा और कब वो wave nature so करेगा तो quantum जो turning actually वो wave nature के concept है right तो जो आपके Cooper pair है वो जो turning करते हैं वो in terms of wave करते हैं right उस thin layer का वो जो भी define किया हुआ है right so इस video में इतना है thanks for watching this video and for your time